अगर आपने क्रिकेट मैच देखा है तो उसमें आपने ध्यान दिया होगा कि आखिरी ओवर टीम का second best bowler, third best bowler डाल देता है, लेकिन आखिरी ओवर के पहले वाला ओवर हमेशा टीम का बेस्ट बॉलर डालता है। इसका कारण यह है कि नॉर्मली कोई मेजर इवेंट या जो अल्टीमेट पॉइंट है उसके पहले का समय ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, penultimate समय ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपको मालूम है और नहीं मालूम है तो मैं बता देता हूं, 23 जुलाई को आने वाला है बजट। अब बहुत सारे रिटेल ट्रेडर्स, इन्वेस्टर्स ये सोचेंगे कि बजट के दिन वो आएंगे भारी पैसा लेके ट्रेड करने और पैसा कमाएंगे, लेकिन जो बहुत टाइम से स्टॉक मार्केट में बैठा हुआ है, ट्रेडिंग कर रहा है, उसे ये आइडिया होता है कि जो इवेंट है, इवेंट के पहले के कुछ दिन और इवेंट के बाद के कुछ दिन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, उतने ही इंपॉर्टेंट जितना कि इवेंट वाला दिन हो जाता है। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए मैं आपको ये बात बता रहा हूं कि अगला हफ्ता जो है वो penultimate वीक है, आपके बजट वीक से पहले वाला वीक, और उस हफ्ते में, अगले हफ्ते में मार्केट विचित्र तरीके के मोमेंटम दिखा सकता है। तो option buyer अगर आप हैं और मार्केट यहां से consolidate करना शुरू करता है, पतला हो जाता है और उसके बाद निकलता है, तो आप देखेंगे कि अगले हफ्ते मार्केट में अच्छा मोमेंटम, अच्छे ट्रेड्स आपको मिल सकते हैं। बहुत सारे लोग वेट करके बैठे रहेंगे कि अभी कोई ट्रेड नहीं लेना है, अभी मैं कुछ नहीं करूंगा, मैं लूंगा तो इवेंट वाले दिन, बजट के दिन लूंगा। लेकिन यहां पे ये गलती हो जाती है, आपको पिछले हफ्ते, बजट के पिछले हफ्ते में भी ट्रेड लेना है और मार्केट बहुत अच्छा आपको ट्रेड्स दे सकता है। तो देखिए, इस बात को समझते हुए अब हमें देखना है कि मार्केट में चल क्या रहा है। देखिए, अगर nifty की बात करें तो nifty यहां से यहां तक आया, फिर पिछले दिन क्लोजिंग यहां दिया था, एग्जैक्ट उसी लेवल पे क्लोजिंग आज भी दे दिया है। जहां मार्केट की क्लोजिंग कल थी वही मार्केट की क्लोजिंग आज है। तो क्या ऐसा हम मान सकते हैं कि मार्केट में कुछ हुआ ही नहीं? बिल्कुल हुआ है। मैं बार-बार ये बात बताता हूं, रील्स में भी मैंने ये, शॉर्ट्स में भी मैंने ये बात बताई कि मार्केट वहीं क्लोजिंग कर दे, इसका मतलब ये नहीं है कि मार्केट में कुछ नहीं हुआ या मार्केट साइडवेज हो गया या मार्केट बिल्कुल कोई भी मोमेंटम नहीं दिखा रहा है, ऐसा नहीं है। आपको बात को समझना पड़ेगा। कल हमने यही डिस्कस किया था कि 24,400 से लेकर 24,200 का जो लेवल है ये एक रेंज बन जाएगी और मार्केट जब तक इस रेंज में फंसा रहेगा तब तक मार्केट साइडवेज हो सकता है, ऊपर नीचे कर सकता है। जरूरी नहीं है कि किसी एक डायरेक्शन में निकले। एग्जैक्टली वही हुआ, 24,200 से मार्केट रिजेक्शन लेके फिर ऊपर क्लोजिंग दिया है। अब आगे ट्रेड कैसे लेना है, देखिए अगर आप देखें तो पिछले दिन मार्केट नीचे गया, ऊपर आया, फिर आज मार्केट नीचे गया, ऊपर आया। तो इस बेसिस पे हम क्या देख पा रहे हैं कि मार्केट क्या कर रहा है। मार्केट एक साइडवेज टाइप का ही मोमेंटम दे रहा है, रेंज बड़ी है लेकिन मोमेंटम साइडवेज दे रहा है। और अगर साइडवेज मोमेंटम है तो मैंने ये बात भी आपको बार-बार बताई है कि मार्केट चलता कैसे है, साइडवेज जाता है, फिर ट्रेंडिंग होता है, फिर साइडवेज होता है, फिर ट्रेंडिंग होता है, फिर साइडवेज होता है। ये एक साइकिल है, साइडवेज और ट्रेंडिंग मार्केट की एक साइकिल होती है और मार्केट इसी को फॉलो करता रहता है हमेशा। यहां हम ये देख रहे हैं कि मार्केट एक साइडवेज मोमेंटम दिखा रहा है लेकिन रेंज बहुत बड़ी है। इस बात को हमेशा याद रखिए कि जब भी मार्केट एक साइडवेज मोमेंटम में फंसा होता है तो कहीं ना कहीं वो consolidate करता है, आपकी जो विथ होती है रेंज की, उसे पतला करने की कोशिश करता है। ज्यादातर टाइम प्रोबेबिलिटी ये है कि मार्केट ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा, ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा और एक एरिया में कंसोलिडेट करेगा, फंसेगा, रुकेगा, डेंसिटी बायर्स और सेलर्स की एक एरिया में जमा होगी और फिर वो स्ट्रगल करके जब मार्केट निकलेगा तो अच्छा निकलता है। अभी हम देख रहे हैं कि जो स्ट्रगल हो रहा है वो बहुत बड़ी रेंज में हो रहा है। ये देखिए बहुत बड़ी 200 पॉइंट 250 पॉइंट की एक रेंज बनी हुई है, इसके बीच स्ट्रगल हो रहा है। इतने बड़े रेंज में स्ट्रगल के बाद मार्केट बहुत तेजी से मोमेंटम कर दे, ये डाउट होता है। मार्केट को कहीं सिकुड़ना पड़ेगा, फंसना पड़ेगा, दबना पड़ेगा, तब मार्केट निकलेगा तो अच्छा निकलेगा। तो इस बेसिस पे हम ये अंडरस्टैंडिंग रख रहे हैं कि अगले हफ्ते, कल फ्राइडे है, फिर अगले हफ्ते एक, एक दिन तो शायद छुट्टी भी है, अगले हफ्ते फिफ्टीन सेवनटीन को शायद छुट्टी है, तो यहाँ पे देख लीजिए मार्केट कहीं ना कहीं फंसने की कोशिश कर सकता है अगले हफ्ते एक दो दिन और कल के दिन कहीं ना कहीं फंसेगा और उसके बाद अगर निकलेगा तो मार्केट अच्छा मोमेंटम दे सकता है अगले हफ्ते। Towards the end of the week market अच्छा मोमेंटम दे सकता है। लेकिन उसके लिए पहले हम देख लेते हैं कि कल कैसे ट्रेड लेना है। देखिए Bank Nifty भी देख लीजिए, जैसे मैंने nifty बताया। देखिए Bank Nifty में हमने ये चर्चा किया था कि 52,000 एक इंपॉर्टेंट राउंड फिगर का लेवल है, इसके नीचे मार्केट जाएगा तो अच्छा जा सकता है। मार्केट गया, हमें 200 पॉइंट के लगभग दिया, फिर वहीं से रिटर्न आने लगा। हालांकि यहां पे जो मार्केट जाके फिर इतनी तेजी से ऊपर चढ़ा, ये ऊपर इतना चढ़ेगा ये एक्सपेक्टेशन नहीं थी। मार्केट नीचे जाएगा इसके बाद ये एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि मार्केट ऊपर जाएगा, लेकिन ऊपर चढ़ के फिर से जहां आज ओपन हुआ है वहीं पे क्लोजिंग दिया है। इससे हमें फिर से ये समझ में आता है कि देखिए मैंने यहां पे आपको Bank Nifty में बताया था कि रेंज बड़ी है, रेंज छोटी हो जाएगी। रेंज छोटी हुई, यहां देखिए रेंज एकदम छोटी हो गई, नैरो हो गई, और फिर जब मार्केट निकला तो एक डायरेक्शन में निकला, साइडवेज मार्केट, ट्रेंडिंग मार्केट, अभी भी ट्रेंडिंग मार्केट में फंसा हुआ है। अब देखिए यहां पे हमें यह देखना पड़ेगा क्योंकि ये ट्रेंडिंग साइकिल में आ चुका है तो क्या मार्केट यहां पे इसी रेंज में फंसने की कोशिश कर रहा है। अगर इस रेंज में फंसने की कोशिश कर रहा है तो कंसोलिडेशन फेज एक बार और आपको थोड़े दिन के लिए देखने को मिल सकता है, दो तीन दिन, और उसके बाद मार्केट निकलेगा। लेकिन क्योंकि ये ट्रेंडिंग फेज अभी दो ही दिन हुआ है तो हम ये भी मान सकते हैं कि Bank Nifty कहीं ना कहीं अभी ट्रेंड कर सकता है ऊपर की तरफ। इस रेंज में ट्रेंड करना हम नहीं मानेंगे, इस रेंज, रेंज में जब तक मार्केट फंसा हुआ है तो ट्रेड लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर रेंज को तोड़ के कहीं निकल रहा है ऊपर या नीचे का लो ब्रेक करके निकल रहा है नीचे, तो हम ट्रेड ले सकते हैं Bank Nifty में ट्रेंडिंग मार्केट को मानते हुए कि पॉसिबिलिटी रखते हुए। तो देखिए अब कैसे ट्रेड लेना है समझ लीजिए। nifty में इतनी बड़ी रेंज है 24,450 से लेकर 24,200 के लगभग। इस रेंज में मैंने फिर से बताया था, कल भी बताया था कि मार्केट फंस सकता है, इतने नीचे जाके फिर इतना ऊपर आएगा ये एक्सपेक्टेशन नहीं थी, कहीं ना कहीं ऐसे फंसने की आवश्यकता दिख रही थी, लेकिन मार्केट अभी भी पूरी रेंज को पकड़ के ही ट्रेडिंग कर रहा है। तो हमें ट्रेड कैसे करना है, देखिए दो दिन मार्केट बहुत बड़ी रेंज में फंस चुका है। अगर इसी रेंज में कहीं खुलता है तो चांसेस ये हो जाएंगे कि एक दिन और consolidate करने की कोशिश कर सकता है और ये छोटी रेंज में करने की कोशिश कर सकता है। जैसे मैंने बताया कि रेंज को नैरो करने की nifty कोशिश कर सकता है। तो अगर आप ऑप्शन सेलर हैं तब तो बहुत अच्छा दिन आपका आ जाएगा, स्ट्रैडल स्ट्रैंगल लगा के बैठ जाइए, बहुत अच्छा प्रीमियम डी के खा सकते हैं आप। और अगर नहीं option buyer हैं तो आपको स्कैल्प करना पड़ेगा स्टॉकेस्टिक आरएसआई लगा के। स्टॉकेस्टिक आरएसआई पे मैं फिर से एक वीडियो बना के आप लोगों के लिए डाल दूंगा, क्योंकि आप लोगों ने रिक्वेस्ट किया, मैं एक वीडियो बना के डाल दूंगा कैसे ट्रेड लेना उसमें। अब यहाँ पे अगर मार्केट फ्लैट खुल जाता है तो स्टॉकेस्टिक आरएसआई लगा के यहाँ बैठा जा सकता है, क्योंकि मार्केट रेंज को पतला करने की कोशिश करेगा। जब मार्केट फ्लैट खुले, जहां क्लोजिंग हुई है वहीं खुल जाता है तब। अगर मार्केट कहीं भी ऊपर ओपन होता है 24,450 के लगभग, तो ऊपर की तरफ हम हाफ क्वांटिटी में ही ट्रेड लेंगे। जैसे मैंने कहा हाफ क्वांटिटी इसलिए क्योंकि रेंज बहुत बड़ी है, रेंज को तोड़ना है तो मार्केट को पहले consolidate करना चाहिए। बिना consolidate किए ऊपर खुल रहा है और ऊपर निकल रहा है तो हम ये नहीं मान सकते मार्केट बहुत ऊपर चला जाएगा, जा भी सकता है, हम वो ट्रेड छोड़ना नहीं चाहते। तो अगर मार्केट 24,450 के लगभग कहीं खुलता है, ऊपर खुलता है, ऊपर निकलता है, तो हाफ क्वांटिटी में ऊपर की तरफ ट्रेड लेंगे। अगर वही सेम सिचुएशन नीचे हो जाती है, 24,200 के लगभग खुलता है, तो नीचे की तरफ अगर 15 मिनट की एक रेड कलर की कैंडल का लो ब्रेक होता है तो ही हम नीचे की तरफ ट्रेड लेंगे। क्यों? क्योंकि overall towards the end market में बाइंग हुई है, ये बार बार बाइंग हुई है, तो जरूरी नहीं है कि मार्केट नीचे खुले और नीचे ही भाग जाए, हो सकता है मार्केट फिर ऊपर एक बार चढ़ने की कोशिश कर जाए। तो इसलिए हमें कंफर्मेशन चाहिए। पहली 15, अगर 15 मिनट की कैंडल 24,200 के नीचे बनती है और उसका लो ब्रेक होता है तो ही हम नीचे की तरफ ट्रेड लेंगे, और ये हो जाना चाहिए सुबह सवेरे। लेट होता है तो ट्रेड लेना ठीक नहीं रहेगा। और ऊपर अगर मार्केट नीचे खुलता है और 24,200 के ऊपर 15 मिनट की एक कैंडल बनती है और उस 15 मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक होता है तो हम ऊपर की तरफ ट्रेड ले सकते हैं, क्योंकि ये लोग होल्ड करके बैठे हैं। अगर ये लोग होल्ड करके बैठे हैं मतलब एटलीस्ट मार्केट को यहां तो फिर लाएंगे ही लाएंगे और फिर ही प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। तो अगर मार्केट नीचे खुलता है ऊपर आने की कोशिश करता है तो हाफ क्वांटिटी में ऊपर की तरफ ट्रेड लिया जा सकता है। हाफ क्वांटिटी इसलिए क्योंकि रेंज में फंसा हुआ है मार्केट, अभी जरूरी नहीं है कि आपको अच्छा ट्रेड मिल ही जाए, मिल भी सकता है, लेकिन हमें अपनी पॉसिबिलिटी और प्रोबेबिलिटी को ध्यान में रखते हुए ही पोजीशन साइजिंग करनी होगी। अगर मार्केट बहुत ऊपर खुल जाता है तब देखिए क्या हो सकता है, मार्केट में यहां ये लोग बाई करके बैठे हुए हैं, बहुत ऊपर खुल जाएगा तो ये लोग प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, एक रेड कलर की कैंडल का लो ब्रेक हो, नीचे की तरफ हाफ क्वांटिटी में ट्रेड। और अगर मार्केट बहुत ऊपर खुलता है 15 मिनट की कैंडल का हाई ही ब्रेक करता है, ऊपर खुलने के बावजूद नीचे नहीं आ रहा है, तो ऊपर की तरफ हाफ क्वांटिटी में ट्रेड ले लीजिएगा। इससे हमें यह समझ में आएगा कि ओवरनाइट सिचुएशन बहुत पॉजिटिव है। सेम सिचुएशन यहाँ गैप डाउन, बड़ा गैप डाउन में भी होती है। अगर मार्केट बहुत नीचे खुलता है, 15 मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक करता है ऊपर की तरफ, तो मैंने जैसे कहा कि ये लोग ट्राई करेंगे कि मार्केट को एटलीस्ट यहां तक लाएं, अगर यहां खुलता है तो एटलीस्ट यहां तक लाएं, ये दोनों सिचुएशन बन सकती है। तो अगर नीचे बहुत नीचे खुलता है, 15 मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक होता है, तो ऊपर की तरफ हम ट्रेड लेंगे हाफ क्वांटिटी में, और अगर रेड कलर की कैंडल का लो ब्रेक होता है तो नीचे की तरफ हम हाफ क्वांटिटी में ही ट्रेड लेंगे, क्योंकि अभी मार्केट विदाउट कंसोलिडेशन किसी एक डायरेक्शन में जाने की कोशिश कर रहा है। तो अब ये nifty का हमने डिस्कशन कर लिया, अब हम चलते हैं Bank Nifty. जैसे कि मैंने बताया कि Bank Nifty एक नीचे के रेंज को तोड़ने के बाद फिर री एंट्री किया है और यहाँ पे ट्रेंडिंग साइकिल में फंसा हुआ है। मार्केट में कंसोलिडेशन के बाद ट्रेंडिंग साइकिल आई और ट्रेंडिंग साइकिल में फंसा हुआ है, तो Bank Nifty कहीं ना कहीं मोमेंटम दिखा सकता है nifty से ज्यादा। तो हमें देखना है कैसे हम ट्रेड ले सकते हैं। अगर 52,400 के लगभग कहीं खुलता है और ऊपर की तरफ निकलता है, तो हालांकि ऊपर रेजिस्टेंसेज हैं, हर जगह रेजिस्टेंस है, लेकिन मार्केट ऊपर थोड़ा निकलने की कोशिश कर सकता है, आपको 200 पॉइंट के लगभग मिल सकता है। तो ऊपर की तरफ हम हाफ क्वांटिटी में ट्रेड ले सकते हैं आसानी से, ये ट्रेड आपको मिल सकता है। और अगर मार्केट फ्लैट खुलता है तो भी हमें वेट करना पड़ेगा कि मार्केट इस लेवल को ब्रेक करे या नीचे जाए और एक रिजेक्शन लेके ऊपर आए। तो स्टॉकेस्टिक आरएसआई अगर यहाँ पे काम करते हुए हमें दिख रहा है तो हम ये मान लेंगे कि मार्केट इस रेंज में फंस रहा है, तब हम स्टॉकेस्टिक आरएसआई लगा के बैठ सकते हैं। एक बार स्टॉकेस्टिक आरएसआई के ट्रेड को आपको मिस करना होगा, यहाँ कंफर्मेशन आपको मिल जाएगी कि अगर स्टॉकेस्टिक आरएसआई नीचे गया और फिर मार्केट जैसे ही वो ऊपर आने की कोशिश कर रहा है, मार्केट भी ऊपर जा रहा है, तो हमें यह समझ में आ जाएगा कि साइडवेज चल रहा है मार्केट, कहीं ना कहीं मार्केट वही तरीके से मूव कर रहा है जिस तरीके से स्टॉकेस्टिक आरएसआई दिखा रहा है। तो अगर वैसा सिचुएशन बनता है तो हम आगे के सारे ट्रेड स्टॉकेस्टिक आरएसआई के बेसिस पे उस दिन के लिए, मतलब कल के लिए ले सकते हैं। अगर मार्केट थोड़ा सा गैप डाउन खुल जाता है तो मार्केट इसी रेंज के एकदम मिड में खुलेगा, और मिड में खुलने का मतलब है इतनी बड़ी रेंज के कि कहीं ना कहीं मार्केट में कंफ्यूजन देखने को मिलेगा, जैसे इस दिन दिखा, आज मार्केट price action दिखा के कंफ्यूजन दिखाया। अगर कल मार्केट बीच में कहीं खुल जाता है तो चांसेस ये होंगे कि स्टॉकेस्टिक आरएसआई लगा के बैठ जाइए, मार्केट रेंज बाउंड हो सकता है। हालांकि ये काम अगर करना ही है तो nifty में कीजिएगा, क्योंकि nifty कहीं ना कहीं मुझे ज्यादा साइडवेज और साइडवेज मार्केट के फेज में फंसा हुआ दिख रहा है। Bank Nifty कहीं ना कहीं ट्रेंडिंग फेज में है और मार्केट अगर बहुत बड़ा गैप डाउन, जैसे हमने nifty में भी डिस्कस किया, मार्केट 15 मिनट की कैंडल बना के नीचे निकलता है, अगर 52,000 के लगभग है और 52,000 के लगभग नीचे 15 मिनट की कैंडल बना के लो को ब्रेक करता है, तो हम नीचे की तरफ आज के लो के लगभग 51,750 के लगभग तक टारगेट रख के ट्रेड ले सकते हैं। हालांकि बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है और आज के लो को ब्रेक करता है तो 5 मिनट की कैंडल का लो जैसे ही ब्रेक हो नीचे की तरफ ट्रेड ले लीजिएगा, क्योंकि ट्रेंडिंग साइकिल में फंसा है। इतना ऊपर जाने के बावजूद अगर नीचे खुल रहा है मतलब निगेटिव न्यूज है, और निगेटिव न्यूज खुलने के बाद पैनिक सेलिंग हो रही है, तभी मार्केट नीचे जा रहा है, तो हम नीचे की तरफ फुल क्वांटिटी में इस सिचुएशन में Bank Nifty में ट्रेड ले सकते हैं। अगर मार्केट बहुत ऊपर खुल जाता है तो देखिए ये लोग बाई करके होल्ड करके बैठे हुए हैं, ये लोग प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। अगर मार्केट बहुत ऊपर खुला और पांच मिनट की कैंडल का लो ब्रेक होता है नीचे की तरफ, तो हाफ क्वांटिटी में नीचे की तरफ ट्रेड ले लीजिएगा। और ऊपर जाना है तो मार्केट को पहले एक कंफर्मेशन देना होगा, पहली 15 मिनट की कैंडल अगर ग्रीन बनती है या रेड बनती है, उसका हाई जब ब्रेक होगा तभी हम ऊपर की तरफ ट्रेड ले सकते हैं, वरना हम नीचे की तरफ ही ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यहाँ पे मार्केट में बायर्स होल्ड करके बैठे हुए हैं, ये लोग अपनी पोजीशन को क्लोज करेंगे तो मार्केट रेड कलर की ही कैंडल बनाएगा, ये लोग तुरंत करेंगे रेड कलर की कैंडल क्लोज, मतलब क्लोज करना शुरू करेंगे, स्टार्ट करेंगे जब मार्केट बहुत ऊपर खुल जाएगा। अगर मार्केट ऊपर खुलेगा तभी मार्केट नीचे लाने की ये लोग कोशिश कर सकते हैं और यहाँ पे सेलिंग भी साथ-साथ हो सकती है। अगर मार्केट नॉर्मल फ्लैट खुलता है और ऊपर निकलता है तो हाफ क्वांटिटी में ही हम ऊपर की तरफ ट्रेड लेंगे। जैसे मैंने कहा कि अभी हाफ क्वांटिटी में ही ट्रेड लेने की कोशिश कीजिए क्योंकि बजट आने वाला है और बजट के पहले आपको छोटे-छोटे ट्रेड लेके बड़ा प्रॉफिट करने की कोशिश करनी है, सो that जब बजट आए तो उसके लिए आप तैयार रहें। हालांकि अगले हफ्ते आपको अच्छे मोमेंटम के साथ मार्केट हिलते हुए दिख सकता है, वो डिपेंड करता है कि मार्केट कोई ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन करता है इंपॉर्टेंट लेवल्स को कि नहीं। अगर मार्केट ऐसे ही रेंज में फंस गया तो हमें देखना होगा कि मार्केट रेंज को कब तोड़ रहा है। अगर रेंज को तोड़ दिया अगले हफ्ते तो मार्केट एक अच्छा मोमेंटम आपको दिखा सकता है ऊपर या नीचे किसी भी डायरेक्शन में। तो गाइज आई होप कि ये सीखने को मिला। अगर सीखने को मिला हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और कोई डाउट हो तो प्लीज पूछ लीजिएगा, मैं उसमें आपकी हेल्प जरूर कर दूंगा। Thank you guys.